हेलो दोस्तों, welcome to my channel Neetika study point. और आज का हमारा टॉपिक है मानव शरीर के तंत्र। आज हम इसके बारे में डिटेल से जानेंगे कि मानव शरीर के तंत्र क्या है और ये कितने प्रकार के यहाँ पे जो हमारे शरीर हैं उसमें ये तंत्र या फिर सिस्टम पाए जाते हैं। आप वीडियो लास्ट तक देखिएगा ताकि आप आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों चलिए देखते हैं पहले मानव शरीर के जो तंत्र है उसकी परिभाषा क्या होनी चाहिए। शरीर के भीतर ऐसे अंगों के कई समूह या फिर ग्रुप हैं जो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और साथ में मिलकर कोई कार्य है उसे पूरा करते हैं। यदि हम यहाँ पे नॉर्मल भाषा में इसे समझना चाहें तो हम यहाँ क्रिकेट जो खेल है उसके उसको एग्जाम्पल के तौर पे देख सकते हैं। आप देखेंगे कि क्रिकेट में कई टीम होते हैं और इस टीम के अंदर कई प्रकार के यहाँ पे खिलाड़ी होते हैं। और ये जो खिलाड़ी होते हैं वे कोई फील्डिंग करता है, कोई बैटिंग करता है, कोई बॉलिंग करता है, पर वो जो टीम है उसके अंदर जो प्लेयर हैं उन सभी का एक ही कार्य होता है, मुख्य कार्य होता है, एक एम होता है, वो है मैच को जीतना। उसी प्रकार यहाँ पे हमारे जो बॉडी है उसमें बहुत सारे अंग पाए जाते हैं और ये जो अंग हैं वो क्या करते हैं, एक ग्रुप बना लेते हैं और ये जो ग्रुप में जो अंग यहाँ पे पाए जाएंगे उन सभी का एक कार्य होता है और वो कार्य को कार्य को वो क्या करते हैं, पूरा करते हैं। और ये जो यहाँ पे ग्रुप बना हमारे बॉडी में अंगों का, ऑर्गन्स का, वो क्या कहलाएगा, सिस्टम कहलाएगा। तो हमने यहाँ देखा कि क्रिकेट के जैसे यहाँ भी एक ग्रुप बना हुआ है हमारे बॉडी में, बहुत सारे अंग आपस में मिलकर ग्रुप बना लेंगे और वे क्या कहलाएंगे, सिस्टम कहलाएंगे। और वो एक कार्य को पूरा करने का यहाँ क्या करेंगे, प्रयास करेंगे। तो यहाँ पे देखते हैं कि मानव शरीर में कौन-कौन से तंत्र पाए जाते हैं। तो यहाँ पे है पहला पाचन तंत्र या फिर Digestive system, सेकंड है श्वसन तंत्र या फिर Respiratory system, तीसरा है उत्सर्जन तंत्र या फिर Excretory system, चौथा है तंत्रिका तंत्र या फिर Nervous system, पांचवा है परिसंचरण तंत्र या फिर Circulatory system, छठवां कंकाल तंत्र या फिर Skeleton system, और यहाँ पे सातवां है अंतःस्रावी तंत्र जिसे Endocrine system कहा जाता है, आठवां प्रजनन तंत्र या फिर Reproductive system कहा जाता है। तो चलिए देखते हैं, पहला हम यहाँ देखेंगे Digestive system या फिर जिसे हम कहते हैं यहाँ पे हमारा हो जाएगा पाचन तंत्र। यदि हम पाचन तंत्र देखें तो पाचन तंत्र क्या होता है, तो यहाँ दोस्तों पहले जानिए कि जो हम जो कुछ भी खाते हैं वो फूड भोजन जो है उसमें क्या होता है, जटिल पोषक पदार्थ जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, ये सब क्या है पाए जाते हैं उस भोजन में, जो कि हमारे शरीर को यहाँ पे क्या न्यूट्रिएंट प्रदान नहीं कर पाते, क्योंकि इनके जो अणु होते हैं वो वो बड़े होते हैं। तो ये जो बड़े अणु हैं उनको क्या करना पड़ता है, हमारी बॉडी को छोटे-छोटे इकाइयों में क्या करना पड़ता है, तोड़ना पड़ता है। और इन छोटी-छोटी इकाइयों में जो तोड़ने का कार्य है हमारे भोजन को, उसका कार्य कौन करता है, पाचन तंत्र करता है। तो आप समझ गए होंगे कि जो पाचन तंत्र का मुख्य कार्य क्या है, हमारे भोजन में जो पाए जाने वाले पोषक तत्व के जो बड़े अणु हैं उसे छोटे अणु में तोड़ना, ताकि हमारे शरीर को क्या मिल पाए, यहाँ पे एनर्जी मिल पाए और न्यूट्रिएंट मिल पाए। ठीक है, यदि हम देखते हैं कि जो मनुष्य का जो पाचन तंत्र है या फिर Digestive system है उसमें कौन-कौन से यहाँ पे भाग होते हैं, यदि हम मेनली देखें अध्ययन की सुविधा से हम अच्छे से समझ पाएँ इस आधार पे यदि हम देखें तो पहला है आहार नाल, जिसे एलिमेंट्री कैनाल कहा जाता है, और सेकंड है संबंध पाचन ग्रंथियां, जिसे एसोसिएटेड डाइजेस्टिव ग्लैंड कहा जाता है। चलिए थोड़ा सा इन दोनों के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पे आहार नाल या फिर एलिमेंट्री कैनाल क्या होता है। मनुष्य किसी भी यहाँ कसोरी कशेरु की तंतु की आहार नाल एक लंबी कुंडलित नलिका होती है जो मुख से शुरू होती है और गुदा में समाप्त हो जाती है। यदि मैं सामान्य भाषा में यहाँ कहूँ कि हम हम जो कुछ भी खाना खाते हैं यहाँ पे वो मुख से प्रारंभ होगा और यहाँ क्या करता है, ये गले से होते हुए हमारे पेट में जाएगा और लास्ट में यहाँ आंत से होते हुए गुदा या फिर एनस की द्वारा ये हमारे बॉडी से बाहर निकल जाता है। तो ये जो था पूरा सिस्टम वो क्या कहलाएगा, आहार नाल कहलाएगा। तो यहाँ पे आहार नाल के मुख्य भाग कौन-कौन से हैं, मुख गुहा या फिर जिसे बकल कैविटी कहा जाता है, मतलब हमारा जो मुंह है अंदर का माउथ जो है वो क्या कहलाएगा, मुख गुहा। सेकंड है यहाँ पे ग्रास नली जिसे इसोफेगस कहा जाता है। यहाँ पे हमारे गले में एक नली जाती है जो कि स्टमक के पास जाती है, उसे इसोफेगस कहा जाता है। तीसरा है अमाशय या फिर स्टमक, और चौथा है intestine, ठीक है, आंत। ये हमारे क्या हो गए, चार भाग हो गए आहार नाल के। दोस्तों मैं इसे और डिटेल से अगले वीडियो में बताऊंगी, नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी। यहाँ पे वीडियो बहुत ही लंबा बन जाएगा यदि मैं सभी जो तंत्र हैं उसे एकदम डिटेल से यहाँ बताऊँ तो। तो ख़ास तौर पे आप इतना ही जान लीजिए कि आहार नाल में दो भाग हो गए, सॉरी यहाँ पे Digestive system में दो भाग हो गए। पहला है आहार नाल और यहाँ पे सेकेंड अब देखते हैं हम संबंध पाचक ग्रंथियाँ या फिर इंटरनल डाइजेस्टिव ग्लैंड। ठीक है, तो यहाँ पे देखें आहार नाल से संबंधित वे ग्रंथियाँ जो भोजन के पाचन में मदद करती है पाचक ग्रंथियाँ कहलाती हैं। देखिए यहाँ पे क्या करती हैं, जब हम जो भोजन करते हैं उसमें यहाँ पे हमारे बॉडी के जो अंग है वो पार्टिसिपेट करते हैं उसको पचाने में। साथ ही साथ कई यहाँ पे ग्रंथियाँ पाई जाती हैं ये जो सिस्टम है उसमें, और वहाँ से यहाँ पे क्या निकल निकल निकाला जाता है, वहाँ पे कुछ यहाँ पे रस निकाला जाता है। ठीक है, जो क्या करती हैं भोजन को पचाने में मदद करती हैं। तो ये जो ग्रंथियाँ हैं, ग्लैंड हैं, जो पाचक रस का यहाँ निर्माण करती हैं, उसे स्रावित करती हैं, वे इंटरनल डाइजेस्टिव ग्लैंड कहलाती हैं। यदि हम यहाँ देखें तो ये दो टाइप की होती है, आंतरिक पाचक ग्रंथियाँ और दूसरा है बाह्य पाचक ग्रंथियाँ, जो कि हम डिटेल से पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप यहाँ पे इतना ही जान लीजिए आज। अब हम देखेंगे यहाँ पे हमारा दूसरा जो तंत्र है वो हो जाएगा हमारा तंत्र श्वसन तंत्र। श्वसन तंत्र की यदि हम बात करें तो यहाँ पे प्रत्येक जीवन को जीवित रहने हेतु ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, क्योंकि ऑक्सीजन ही कार्बनिक भोज्य पदार्थों का ऑक्सीकरण या विघटन करने करके ऊर्जा प्रदान करते हैं। देखिए हम हम यहाँ पे सभी जानते हैं कि हमें किसकी ज़रूरत पड़ती है जीने के लिए, मेनली पहले ऑक्सीजन की। यदि हमें ऑक्सीजन ना मिले तो हम तुरंत यहाँ मर जाएंगे। ये जो ऑक्सीजन होते हैं वे क्या करते हैं, जो हमने खाना खाया, जो भोज्य पदार्थ खाया, उसका यहाँ ऑक्सीकरण कर देती हैं और हमारे बॉडी को यहाँ क्या देती हैं, एनर्जी देती हैं। तो जो हमारे यहाँ पे श्वसन तंत्र है उसका मुख्य कार्य क्या होता है, ऑक्सीजन प्राप्त करना बॉडी के लिए बाहर से, ठीक है, शरीर के बाहर से ऑक्सीजन प्राप्त करना, और शरीर में जो सी ओ टू बनता है, ठीक है, जो भोज्य पदार्थ हमने यहाँ पे ऑक्सीकरण हुआ उससे क्या निकलता है, यहाँ अपघटन के फलस्वरूप सी ओ टू निकलता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या करता है वो सी ओ टू को ये क्या कर देता है, जो श्वसन तंत्र है वो शरीर से बाहर कर देता है। तो ये हमारा श्वसन तंत्र हो गया। यहाँ पे हमारे जो लंग्स हैं वो श्वसन तंत्र के क्या यहाँ पे मुख्य भूमिका यहाँ अदा करते हैं। अब हमारा नेक्स्ट जो ऑर्गन है वो है उत्सर्जन तंत्र। यदि हम उत्सर्जन तंत्र की बात करें तो ये क्या होते हैं, शरीर में यहाँ क्या होगा, यहाँ वेस्ट पदार्थ या वेस्ट जो प्रोडक्ट हैं वो बनते हैं। देखिए जो हम कुछ खाना खाते हैं तो वहाँ पे यहाँ तो जो इम्पोर्टेंट न्यूट्रिएंट है वो शरीर को मिल जाते हैं, पर यहाँ पे कई वेस्ट प्रोडक्ट भी बनते हैं जिसका शरीर से बाहर निकल जाना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। यदि ये शरीर से बाहर ना निकले तो ये हमारे शरीर में क्या करते हैं, बहुत ही हानिकारक प्रभाव डाल सकते हैं और यहाँ पे हमें कई प्रकार की बीमारी भी हो सकती है। तो जो श्वसन सॉरी उत्सर्जन तंत्र है, ठीक है, वो क्या कार्य करते हैं मुख्य तौर पे यहाँ पे जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं बॉडी में उसको शरीर से बाहर निकालते हैं। यदि हम देखें मनुष्य में कौन-कौन से जो उत्सर्जन तंत्र है, उत्सर्जन तंत्र के अंग हैं, तो वो होगा किडनी, सेकंड है फेफड़ा, थर्ड है त्वचा, चौथा यकृत और पांचवा है आंत या फिर इंटेस intestine, ठीक है। तो ये उत्सर्जन तंत्र हो गए। अब हम देखेंगे यहाँ पे हमारा नेक्स्ट तंत्र तंत्रिका तंत्र या फिर Nervous system. यदि हम तंत्रिका तंत्र की बात करें तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि जो मनुष्य होता है वह सोचने, समझने और कोई भी कार्य याद रखने या फिर आपको यदि कोई सुई चुभ हो जाए तो उसे महसूस करने के लिए एक अंग जो है हमारे शरीर में, सॉरी तंत्र जो है हमारे शरीर में कार्य करता है और ये जो तंत्र है वो तंत्रिका तंत्र या Nervous system कहलाता है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण तंत्र होगा हमारे शरीर में, क्योंकि यदि ये क्षतिग्रस्त हो जाए या फिर ये काम करना बंद कर दे ये तंत्र, तो हम कुछ भी सोचने समझने के काबिल नहीं रहेंगे, हम ऐसे ही पड़े रहेंगे, क्योंकि इसके बिना हमारा शरीर में कोई भी जो उद्दीपन है वो यहाँ पे प्राप्त नहीं होगा मस्तिष्क को, और यहाँ पे हमारा जो शरीर है वो काम करना बंद कर देगा। तो यदि हम देखते हैं कि तंत्रिका तंत्र के कौन-कौन से भाग हैं, तो यहाँ पे तीन भाग हैं, तीन भाग में विभक्त कर सकते हैं। पहला है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, सेकंड है परिधीय तंत्रिका तंत्र और तीसरा है स्वचलित तंत्रिका तंत्र। चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं तंत्रिका तंत्र के कार्य। तंत्रिका तंत्र विभिन्न अंगों के भिन्न भिन्न क्रियाओं को संचालित एवं नियंत्रित करती है। देखिए मैंने बताया कि यहाँ एग्जाम्पल के तौर पे आप फिर से देखिए, आपको सुई चुभा तो जो तंत्रिका तंत्र है वो क्या करता है, यहाँ पे आपका जो सिग्नल यहाँ मिलता है कि आपको सुई चुभी है, वो उसे क्या कर देता है, मस्तिष्क तक यहाँ आपको पहुँचा देगा और जो मस्तिष्क है वो आपको तुरंत यहाँ बोलेगा कि आप अपना हाथ वहाँ से हटा लीजिए क्योंकि आपको यहाँ पे दर्द हो रही है। तो ये मतलब जो उद्दीपन आपके शरीर में प्राप्त हुई वो उद्दीपन क्या हुआ, तंत्रिका तंत्र के जो यहाँ पे वो है ऑर्गन है जो बने हुए हैं, वो उसका क्या करती है, संचालित करती है। यह समस्त मानसिक कार्यों का नियंत्रण करता है। यह जंतु के बाहरी वातावरण के अनुसार प्रतिक्रिया करने में मदद करता है। यदि हम देखा, हमने देखा कि तीन भाग हो गए इसके, सेंट्रल, पेरिफेरल और ऑटोनॉमिक, यहाँ पे तंत्रिका तंत्र। यदि हम बात करें केंद्रीय तंत्रिका तंत्र क्या है, तो तंत्रिका तंत्र का वह भाग जो संपूर्ण शरीर एवं स्वयं तंत्रिका तंत्र पर नियंत्रण रखता है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र कहलाता है। जो यहाँ पे मुख्य जो एक लाइनिंग गई हुई है, सिर, हमारा जो सिर का जो वो है हमारा ब्रेन है, और जो हमारा मेरुरज्जु आपके पीठ के साइड यहाँ पे होता है, वो मेरुरज्जु का एक लाइनिंग बीच में केंद्र में बना हुआ है आपके बॉडी में, वो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र कहलाता है। ठीक है, इसमें केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में कौन आएगा, हमारा जो ब्रेन है वो आएगा, और जो हमारा मेरुरज्जु है वो आएगा। हमारा सेकेंड है यहाँ पे परिधीय तंत्रिका तंत्र। यदि हम परिधीय तंत्रिका तंत्र या फिर पेरिफेरल Nervous system की बात करें तो परिधीय तंत्रिका तंत्र मस्तिष्क एवं मेरुरज्जु से निकलने वाली तंत्रिकाओं का बना होता है। देखिए आपका जो मेन हो गया यहाँ पे क्या हो गया आपका केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, उसके साइड साइड से यहाँ पे और यहाँ तंत्र वो निकलेंगे, यहाँ पे तंत्रिका निकलेंगे बगल बगल में, और ये जो साइड से निकलने वाली तंत्रिकाएं हैं वो परिधीय तंत्रिका तंत्र। अब हम यहाँ पे देखेंगे कंकाल तंत्र क्या होते हैं। ठीक है, हमने देख लिया तंत्रिका तंत्र, अब कंकाल तंत्र देखते हैं। दोस्तों मैंने कंकाल तंत्र का मतलब जो बोन है ह्यूमन बॉडी का वो अच्छे से डिटेल से एक सेपरेट वीडियो बनाया है, आप उसे ज़रूर देखिएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। चलिए देखते हैं कंकाल, आप जान लेंगे हड्डी ही है, आपको नाम से ही यहाँ पता चल गया होगा। कंकाल तंत्र या फिर Skeleton system क्या होता है, मनुष्य शरीर का ढांचा हड्डियों का बना होता है। सभी हड्डियां एक दूसरे से यहाँ आपस में क्या होती हैं, जुड़ी होती हैं। और ये जो हमारा हड्डी है हमारे बॉडी में ऊपर से लेके जो नीचे तक पाया जाता है वो क्या आपस में मिलके क्या बनाती हैं, साथ में ग्रुप में कंकाल तंत्र बनाती हैं। और ये जो कंकाल तंत्र है और का जो हड्डी है मतलब वो क्या है, मांसपेशियों से यहाँ क्या होती हैं, ढकी हुई होती हैं। यदि हम देखें कंकाल तंत्र में जो हड्डी पाई जाती हैं तो मनुष्य के शरीर में लगभग 206 हड्डियाँ पाई जाती हैं। ठीक है, यदि हम कंकाल का यहाँ बात करें, जो तंत्र है, सिस्टम है, Skeleton system है, उसका बात करें तो इसके कार्य क्या होंगे। कंकाल शरीर को एक निश्चित आकार एवं आकृति प्रदान करता है। देखिए जो हमारा हड्डी है वो टाइट होता है और इसी के चलते एक अच्छा सा ढांचा हमारे शरीर का शेप बन पाता है।
और ये शरीर को सहारा भी प्रदान करता है, ठीक है। कंकाल से शरीर के कोमल अंगों की रक्षा होती है। यह शरीर के कोमल अंगों को बाहरी आघातों से बचाता है। साथ ही साथ यदि हम देखें तो जीवित अंतःकंकाल लाल रुधिर कणिकाओं का निर्माण करता है। देखिए जो कंकाल तंत्र है उससे क्या है, यहाँ रुधिर कणिकाओं का भी यहाँ निर्माण किया जाता है। तो यहाँ देखिए हम कंकाल तंत्र कितने प्रकार के होते हैं, तो पहला है कंकाल तंत्र के जो भाग होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, तो यहाँ बाह्य कंकाल और अंतः कंकाल। बाह्य कंकाल को यदि हम देखें तो शरीर के बाहर पाए जाने वाले जो कंकाल होते हैं उसे बाह्य कंकाल या फिर एक्सोस्केलेटन कहा जाता है। यहाँ एग्जाम्पल के लिए देखेंगे मछलियों का जो शल्क ऊपर में रहता है, कछुओं के ऊपर जो ऊपरी कवच होता है, ठीक है, और स्तनधारियों के बाल बाह्य कंकाल के यहाँ एग्जाम्पल हो जाएंगे, ठीक है। और यदि हम अंतः कंकाल की बात करें तो हमारे शरीर के अंदर जो बहुत सारी जो हड्डियाँ, 206 हड्डियाँ पाई जाती हैं, ठीक है, और अस्थि उपास्थि जो पाई जाती हैं वो अंतः कंकाल के अंतर्गत आएंगे। तो ये हमारा हो गया कंकाल तंत्र। अब हम यहाँ देखेंगे परिसंचरण तंत्र। तो यदि हम देखें परिसंचरण तंत्र क्या है, तो यहाँ मनुष्य इंसान में और जंतुओं में शरीर के भीतर पदार्थों के परिवहन, ठीक है, या फिर ट्रांसपोर्ट करने के लिए एक तंत्र पाया जाता है जिसे परिसंचरण तंत्र या फिर Circulatory system कहा जाता है। यह रुधिर एक यहाँ तरल संयोजी ऊतक है। यह तरल यदि हम देखें तो परिसंचरण तंत्र में रुधिर के अतिरिक्त एक केंद्रीय पंप होता है जिसे हार्ट कहा जाता है। देखिए परिसंचरण तंत्र में आप मेनली हार्ट को लीजिए रुधिर परिसंचरण तंत्र में, और यहाँ पे रुधिर वाहिनियाँ भी या फिर ब्लड वेसल्स पाई जाती हैं जो क्या करती हैं, पोषक पदार्थों को, ठीक है, साथ ही साथ और जो अन्य पदार्थ हैं, यहाँ ऑक्सीजन है, उसको क्या करती हैं, हमारे जो सेल है वहाँ तक पहुँचाती हैं या फिर ट्रांसपोर्ट का कार्य करती हैं। यदि हम देखें कि जो हमारा परिसंचरण तंत्र है उसके क्या-क्या कार्य हैं, यह पोषक पदार्थों को जैसे मैंने बताया ग्लूकोज, वसीय अम्ल, विटामिन आदि का यहाँ अवशोषण करके केंद्र से शरीर के विभिन्न भागों या फिर हमारे जो सेल्स हैं उन तक पहुंचाती हैं। यह नाइट्रोजनी वर्ज्य पदार्थ या फिर वेस्ट प्रोडक्ट जो हमारे बॉडी में बनते हैं जैसे अमोनिया, यूरिया, यूरिक एसिड, इसे शरीर के क्या करते हैं, बाहर अंगों हैं, अंग हैं वहाँ तक पहुँचा देते हैं। और ये जो बाहर निकालने वाले जो अंग हैं उस वे क्या करते हैं, ये वेस्ट जो प्रोडक्ट है उसको शरीर से बाहर निकाल देते हैं, ठीक है।
ये क्या करते हैं और जो हार्मोन शरीर में बनते हैं उसको यहाँ पे क्या करते हैं, जिस स्थान पे जिस अंग में यहाँ पे पहुँचाना चाहिए वहाँ तक ये पहुँचा देते हैं, ठीक है। यह फेफड़ों से शरीर की कोशिका एवं ऊतकों तक ऑक्सीजन का परिवहन करते हैं। देखिए जो हमारा लंग्स है वहाँ पे ऑक्सीजन शरीर के बाहर से अंदर आता है, मैंने बताया था। उसको ये क्या करते हैं, ये जो हमारे जहाँ तक पहुँचाना चाहिए जो टिश्यू हैं, ठीक है, वहाँ तक ये क्या कर देते हैं, ऑक्सीजन को पहुँचा देते हैं। तो ये हमारा हो गया परिसंचरण तंत्र, जिसमें रुधिर परिसंचरण तंत्र है, और सेकंड है यहाँ लसिका परिसंचरण तंत्र। कोशिकाओं के चारों ओर द्रव की एक पतली परत होती है जिसे ऊतक द्रव या फिर टिश्यू फ्लूइड कहा जाता है। रुधिर एवं कोशिकाओं के मध्य होने वाले पदार्थों का आदान प्रदान इसी ऊतक द्रव के माध्यम से होता है, ठीक है। तो और यहाँ पे जो तंत्र ये जो कार्य करता है, यदि हम मेनली कहें तो इसे लसिका परिसंचरण तंत्र कहा जाता है। हम इसे डीपली आज नहीं देखेंगे क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, फिर मैं वीडियो बनाऊंगी उसमें आप इसे ज़रूर समझेंगे। तो यहाँ पे हमने देखा परिसंचरण तंत्र दो प्रकार के हो गए। चलिए अब हम देखेंगे अंतःस्रावी तंत्र या फिर जो मेनली कहें स्रावी तंत्र कौन क्या होते हैं और कौन-कौन से हैं। चलिए अब थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं कि जो अंतःस्रावी तंत्र हैं वो क्या होते हैं। तो यहाँ पे एक तंत्र कार्य करते हैं जिसमें बहुत सारी ग्रंथियाँ पाई जाती हैं और ये जो ग्रंथि हैं वे रासायनिक यौगिकों का यहाँ पे क्या करता है, स्रावण करते हैं, या यहाँ पे बोले हम वो भाषा में, सामान्य भाषा में, तो ये जो ग्रंथि पाई जाती हैं स्रावी तंत्र में वे क्या करती हैं, कुछ जो रासायनिक यौगिक हैं उसको अपने से बाहर निकालती हैं और ये जो रासायनिक यौगिक इन ग्रंथियों से निकलता है उसे हार्मोन कहा जाता है, ठीक है। अब हम देखेंगे हार्मोन तो निकल गए इन ग्रंथियों से, हार्मोन आखिर करते क्या हैं। हम सभी जानते हैं यहाँ पे कि हमारे शरीर में बहुत सारी कार्य होते हैं जिसमें क्या कार्य, जिनमें जिसे पूरा कौन करते हैं, हमारे शरीर के विभिन्न प्रकार के तंत्र या फिर सिस्टम। तो यहाँ पे जो सिस्टम होती हैं वे तो इस कार्य को पूरा करेंगे, साथ ही साथ ये जो ग्रंथियों से निकलने वाले जो हार्मोन है वो भी ये जो कार्य है उसमें मदद करते हैं, तंत्र का मदद करते हैं या फिर सिस्टम के साथ मिलकर उस कार्य को पूरा करते हैं, ठीक है। तो इन ग्रंथियों से निकलने वाले हार्मोन शरीर के में होने वाली जो क्रियाएं हैं उसको पूरा करने में मदद करते हैं। चलिए देखते हैं कि ग्रंथियों के यहाँ पे प्रकार कितने होते हैं। यहाँ पे तीन प्रकार की ग्रंथियाँ होंगी। यहाँ पे एक्सोक्राइन ग्लैंड, एंडोक्राइन ग्लैंड और मिक्स ग्लैंड, ठीक है। हम इसे डिटेल से फिर से देखेंगे, मैं बार-बार बोल रही हूँ, वीडियो यहाँ बहुत ही बड़ा बन जाएगा, इसीलिए मैं आपको डिटेल से यहाँ नहीं बता रही हूँ।
फिलहाल आप इतना जान लीजिए कि इनमें तीन प्रकार की ग्रंथियां पाई जाती हैं। यहाँ पे अब हम देखेंगे प्रजनन तंत्र या फिर Reproductive system क्या होता है। देखिए, हम सभी जानते हैं कि पृथ्वी में जितने भी जीव हैं वे अपने समान अन्य जीव यहाँ पे उत्पन्न कर सकते हैं और इनकी जो ये विशेषता है वो रिप्रोडक्शन कहलाती है। और ये जो तंत्र उनके शरीर में जो काम करते हैं, जो अंग आपस में मिलकर निर्माण करेंगे तंत्र, और ये जो तंत्र जो यहाँ पे रिप्रोडक्शन की क्रिया को पूरा करते हैं वे क्या कहलाते हैं? प्रजनन तंत्र कहलाते हैं। यदि हम मानव के दृष्टिकोण से देखें तो यहाँ पे मानव एक लिंगी प्राणी है, मतलब कि यहाँ पे नर और मादा या फिर मेल और जो फीमेल के जो लिंग है वो अलग-अलग जीवों में पाए जाते हैं। यहाँ पे मनुष्य केवल एक ही जीव रिप्रोडक्शन की जो प्रोसेस है उसे पूरा नहीं कर सकता, उसके लिए मेल और फीमेल दोनों का होना बहुत ही आवश्यक है। ठीक है, तो इसी दृष्टिकोण से देखें तो यहाँ पे दो जीव होंगे, दोनों में मनुष्य के दृष्टिकोण से यहाँ दो जीव होंगे, मेल और फीमेल, और दोनों में यहाँ पे अलग-अलग जो ऑर्गन है वो पाए जाते हैं रिप्रोडक्शन के लिए। तो चलिए पहले देखते हैं नर प्रजनन तंत्र या फिर मेल Reproductive system. यदि हम देखें तो जनन कोशिका उत्पादित करने वाले अंग एवं जनन कोशिकाओं को निषेचन के स्थान तक पहुंचाने वाले अंग संयुक्त रूप से नर प्रजनन तंत्र कहलाते हैं। ठीक है, यदि हम देखें कि इनमें कौन-कौन से जो रचनाएं हैं नर प्रजनन तंत्र में पाई जाती है तो वो होगा वृषण, अधिवृषण, शुक्रवाहिका, शुक्राशय, मूत्रमार्ग, शिश्न या फिर और साथ ही प्रोस्टेट। तो ये नर प्रजनन तंत्र के भाग हो गए। अब हम यहाँ देखेंगे मादा जनन तंत्र। यहाँ पे फीमेल की यदि बात करें तो इसमें अंडाशय, अंडवाहिनी, गर्भाशय और योनि ये क्या होते हैं, इसके प्रमुख भाग होते हैं मादा प्रजनन तंत्र के। तो दोस्तों यहाँ पे आज हमने जान लिया मानव शरीर के विभिन्न तंत्र कौन-कौन से हैं। यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसे देख पाएँ। Thank you for watching.